राम राम दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है, बच्चों आज हम पढ़ेंगे मैच्स के बारी में, बच्चों जैसा कि आप लोग जानते हो, मैच्स जो है बहुत ही आसान सब्जेक्ट होता है, हम यह कह सकते हैं, दुनिया का सबसे आसान सब्जेक्ट मैथ, बसरते हम उसे बिल्कुल बेसिक से पढ़ें, हर जो उसके चीज है, कंसेट जो कलियर करते चलें, और ज्यादा सी ज्यादा उसकी प्रैक्टिस करें, तो बच्चो हर चीज को बिल्कुल जीरो लेवल से हमने समझना है और बार-बार उसकी प्रैक्टिस करनी है तब आप देखोगी कितना आसान सब्जेक्ट है सबसे आसान सब्जेक्ट कोई है तो मैथ है तो बहुत से बच्चे मैथ से ड्रते हैं मैथ का फोबिया होता है तो सबसे पहले तो मैं यही कहूँगा बच्चो मैथ जग्ट को जवफोबिया आपके मन में है उसको दूर कीजिए हम जो वह हमारी क्लासिज हैं इनमें मैथ को बिल्कुल बेसिक से उठाएंगे बिल्कुल बेसिक से जिसको बिल्कुल नहीं आता, वो भी सीख जाएगा, बसरते वो सीखने के लिए तयार हो, ठीक है, क्योंकि बच्चों किसी बच्चे को तब तक नहीं सीखा सकते, जब तक कि वो सीखने के लिए तयार नहीं हो, ठीक है, तो कोई भी हम चैप्टर उठाएंगे, मैट्स हम सुर बूरू करेंगे तो बिल्कुल जीरो से बिल्कुल बेसिक से और हाई लेवल तक उसको लेके जाएंगे स्टेप वाइज स्टेप वाइज तो आपको क्या एक तो कलास मिस नहीं करनी है शुरू से आखिर तक पूरी कलास देखनी है और मैक्सिमम क्यूस्टिंज के हम क्यूस्टिंज करवाएंगे बच्चों और इनकी जो प्रैक्टिस कीजिए बार बार आप वीडियो को देखिए बिल्कुल जीरो से हीरो हम कह सकते है या हम कह सकते हैं बेसिक से चलेंगे और हाई लेवल तक उसको लेके जाएंगे ठीक है तो बच्चों अगर आप सीखने क के लिए तयार हो तो दुनिया की कोई ताकत आपको रोक नहीं सकती शीखने से तो मैं आपको जो है मैं सिखाने के लिए प्रतिबद हूँ बसरते आप सीखने के लिए तयार हो तो बच्यों मैथ को बिल्कुल जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं एक एक स्टेप जो है एक प्रेक्टिस करेंगे तो देखिए बच्चो शुरू करते हैं तो हमारा जो चैप्टर रहेगा आज का वो रहेगा नंबर सिश्टम नंबर सिश्टम जिसको हम कहते हैं संख्या पदती संख्या पदती बच्चो बिल्कुल बेस है यह मैथ का यहां से मैथ स्टार्ट होता है बिल्कुल जैसे हम कहते हैं काउंटिंग से गिनती से हम सीखते हैं उसी प्रकार तो सबसे पहले नंबर सिस्टम जो चैप्टर है वो हम स्टार्ट कर रहे हैं संख्या पदती तो बचो इसके तहट सबसे पहले हम पढ़ेंगे डिजिट के बारे में सबसे पहले digit, digit यान की अंक, तो बिचो टोटल हमारे digit कितने होते हैं, टोटल अंक कितने होते हैं, तो बिचो दस होते हैं, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9, सबसे होते हैं, तो टोटल हमारे digit होते हैं, टोटल हम 10 digit का प्रियोग करते हैं, जैसे आप सब इन्हें Roman पड़ी होगी बच्चो, Roman system, तो Roman system में total 7 symbol का प्रियोग होता है, साथ संकेतों का उसी प्रकार हमारा जो सिस्टम है इसमें टोटल कितने 10 डिजिट जो है 10 अंकों का प्रियोग किया जटता है इसलिए इसका नाम है decimal system क्या नाम है बिच्चो decimal system या जिसको हम कह सकते हैं दास्मिक परनाडी या दास्मिक पद्धती तो बिच्चो अगर आपसे पूछा जाएं कि दास्मिक परनाडी में decimal system में कुल कितने डिजिट का प्रियोग होता है कुल कितने अंकों प्रियोग होता है तो बिच्चो टोटल 10 अंकों का प्रियोग करते है हमारी जितनी भी संख्याएं इन 10 अंकों से मिलकर बनती है ठीक है इसके बाद बच्चो हम बात कर रहे हैं हम नंबर्स की बात कर रहे हैं नंबर्स जो हमारा chapter वो चला हुआ है तो नंबर्स की हम बात करेंगे तो बिच्चो गर मैं नमबर्स की बात करूँ तो नमबर्स संख्याएं जो हमारी दो तरे की होती है नमबर्स एरकी संख्याएं जो है वो दो तरे की होती है बच्चो एक होते हैं रियल नमबर्स रियल नमबर्स जिने हम कहते हैं वास्त्विक संख्याएं real numbers क्या कहलाते हैं बच्चो वास्त्विक संख्याएं तो real number वास्त्विक संख्याएं कोण से होती हैं वास्त्विक संख्याएं वो होती हैं बच्चो जो number line पर represent की जा सकती है जिने हम संख्या रेखा पर निरुपित कर सकते हैं संख्या रेखा पर निरूपित की जा सकती हैं जिने हम क्या है नंबर लाइन पर रिपर्जेंट कर सकते हैं वो क्या कलाती है रियल नंबर जैसे बच्चों आप लोगों ने देखा होगा जैसे 0, 1, 2, 3, minus 1, minus 2, minus 3 ये सारी क्या है या हम ये कहें 1.5 या 2.7 ये सारी की सारी इसको हम क्या नंबर लाइन पर रिपर्जेंट कर सकते हैं तो ये सारे के सारे मेरे रियल नंबर हैं वास्तिक संख्याएं हैं बच्चों और दूसरी और होती हैं हमारी imaginary number, क्या होते हैं imaginary number, जिने हम कहते हैं कालपनिक संख्याएं, बच्चों जो वास्तों में नहीं होती, बलकि कलपना में होती, सिर्फ वास्तों में ऐसी संख्याएं नहीं होती, लेकिन हमारी कलपना में है, हम imagine करते हैं उनको, तो वो उत्य हमारी imaginary number कालप्रीक संख्या है ठीक है जिनको हम number line पर represent नहीं कर सकते जो number line पर represent नहीं हो सकती number line पर represent नहीं की जा सकती वो उत्य हमें जंदरी इसके लाँ बच्चो square root of negative numbers मतलब जो हमारे negative संख्याएं हैं उनके वरगमूल उनके square root वो क्या कहलाते हैं बच्चो वो कहलाते हैं आपके imaginary number जैसे minus 2 है बच्चो minus 3 है minus 5 यह नहीं की टी number इनके square root minus 2 का root minus 3 का root minus 5 का root इन संख्याओं को हम क्या कहते हैं imaginary number कहते हैं इनको हम कोकालपनिक संख्याएं कहते हैं ठीक है बच्चो तो number हमारे 2 तरह के होते हैं एक real number रियल number इनकी वास्तुविक संख्याएं वास्तुविक संख्याएं जो संख्या रेखा पर जो number line पर रीपर्जेंट की जा सकती हैं उन्हें वास्तुविक संख्याएं कहते हैं और दूसरी imaginary numbers कालपनिक संख्या हैं जो number line पर represent नहीं की जा सकती जो संख्या रेखा पर नहीं दिखाई जा सकती वो क्या होती कालपनिक होती में जनरी होती है एक्चल में ऐसे number होते ही नहीं वो मारी कलपनाओं में होती है इसके लाँ बच्चो स्केर रूट ऑफ नेगेटिव जो मारी नेगेटिव संख्या है उनके स्केर रूट उनके वरगमूल क्या होते हैं इमेज अनरी होते हैं कालपनिक होते हैं बच्चो वैसे यह ध्या रखना minus 1 minus 1 जो यह negative number है इसका स्केर रूट minus 1 का जो स्केर रूट है बच्चो इसको हम कहते हैं आयोटा क्या कहते है आयोटा तो इसको हम ये लिख सकते हैं बच्चो माइनस टू का जो स्केर रूट है माइनस टू इन्टू माइनस टू का स्केर रूट को हम लिख सकते हैं बच्चो 2 into minus 1 का square root तो root 2 into minus 1 का square root तो root 2 minus 1 का square root को हम क्या कहते हैं Iota तो इसको आप 2 Iota लिख सकते हो इसको 3 Iota लिख सकते हो इसको 5 Iota तो ये सारी क्या है imagery नंबर है आपकी kalponic संख्याए है ठीक है कर लोगे इसके बाद बच्चो अगर हम आगे बात करें complex number complex number मतलब समिस्र संख्याएं समिस्र संख्याएं complex number समिस्र संख्याएं बच्चों complex number कौन सी होती है जो number real number और imaginary number दोनों से मिलके जो संख्याएं बढ़ती है real number वास्तिक संख्याएं और imaginary number अवास्तिक संख्याएं या काल्पनिक संख्याओं से मिलके जो संख्या बढ़ेगी उसको हम कहते हैं बच्चों complex number उसको हम क्या कहते हैं complex number कहते हैं बच्चों जैसे देखिए, अगर मैं ये लिखूं, 2 प्लस 3 आयोटा, तो ये complex नंबर है, क्योंकि इसमें ये जो पार्ट है, ये रियल पार्ट है, ये वास्तुविक संख्या है, और ये जो पार्ट है, ये imaginary पार्ट है, ये कालपनिक संख्या है, तो इन दोनों को मिला कि इस संख्या ब खीक है, यहां सिरफ रियल नंबर की बात करेंगे, complex नंबर का जो हो चैप्टर अलग होगा, तो यहां सिरफ किस की बात करेंगे, real नंबर की बात करेंगे, हाँ, complex नंबर में थोड़ा सा तो बता देता हूं, बच्चों, कई बार बिलकुल basic question आ जाता है, magnitude निकालना आ जात और यह आयोटा वड़ा क्या है, imaginary part है, a प्लस b आयोटा, यह क्या है हमारा एक complex नंबर है, तो इसका magnitude होता है, बच्चों, a square प्लस b square अंडर दी रूट, a square प्लस b square अंडर दी रूट, जैसे बच्चों, गर मैं इसकी बात करूं, 2 प्लस 3 आयोटा, अगर इसका magnitude आपको नि कारने के लिए कहे, magnitude, तो हमने एक लिखेंगे, 2 square प्लस 3 square अंडर दी रूट, 2 का square 4, 3 का square 9, that is root 13, कई बार यह basic question type से पूछ लेते हैं, बच्चों, तो यह आपको ध्यान रख़णा है, ठीक है, तो बच्चों, हमने क्या पढ़ा, अब तक हमने पढ़ा है कि, digit कितने होते ह 4, 5, 6, 7, 8, 9, सारी जो हमारी संख्या, इन 10 अंकों से मिलके बनती हैं, इसलिए हमारी पदती का जो नाम है, वो क्या है बच्चों, वो हमारा नाम जो है, वो decimal system है, क्या नाम है हमारे system का नाम, decimal system है बच्चों, ठीक है, तो इसके बाद हमने पढ़ा number संख्याओं के बारे मे नमबर्स दो परकार के है, real number और imaginary number, real number बच्चों आप जानते हो, जिनको संख्यारेखा पे दिखा जासके, वो real number होते हैं, और जिनको संख्यारेखा पे ना दिखा जासके, वो imaginary होते हैं, ठीक है, और imaginary के बारे में अगर और बात करें, तो बच्चों, imaginary होते हैं आपके, ज कहलाते हैं बच्चो इमेजनरी नंबर तो माइनस वन का स्केर रूट इसको हम किस नाम से जानते हैं बच्चो आयोटा के नाम से जानते हैं इसके बाद हमने बात की complex number की तो complex number जो है वो होते हैं जो real number और imaginary number दोनों से मिलके जो बनते हैं वो कहलाते complex number और complex number मैंने बता बेच्चो इसका special अलग से जो chapter होता है तो हम इसके बारे में या नहीं पढ़ेंगे हम सिरफ पढ़ेंगे real number के बारे में तो complex number का magnitude मैंने आपको बता जिया कि A plus B Iota कोई complex number तो उसका magnitude होता है A square plus A A square plus B square under root जैसे बच्चो आपके पास है 3 plus 4 Iota 3 plus 4 Iota इसका magnitude आपको निकारना है तो 3 square plus 4 square 9 plus 16 is equal to 25 का root 5 ठीक है बच्चो हो जाएगा कर लोगे तो बच्चो आगे चलते हैं अब हमारा real number का जो chapter है वो यहां से शुरू होता है ध्यान देना हर question को जो है वो बड़ी हा धंग से आपने सीखना है बच्चो बहुत बड़ी हा तरीके से हर चीज बिलकुल basic से एक एक बात जो बिलकुल zero level से बताएंगे चिंता मत करना सिर्फ उसको पूरी कलास में आप बने रहना क्योंकि मैज जो होता है बच्चो step to step चलता है अगर बीच से कुछ गाइब हो गया तो अगली चीज समझ में आणी मुश्किल हो जी आएगी तो देखिए सबसे पहले बच्चो हमारी प्राकिर्ट संख्या है सबसे पहले हमारी प्राकिर्ट संख्या है जिन हम कहते हैं नैचूरल नंबर नैचूरल नंबर प्राकिर्ट संख्या है या प्राकिर्टिक संख्या है नैचूरल नंबर तो बिच्चो जो हमारी काउंटिंग्स हैं जो हमारी गिनतियां होती है गिनतियां उनको कहते है natural number 1, 2, 3, 4, 5 कहां तक है infinity तक natural number प्राकृत संख्याएं या प्राकृतिक संख्याएं बच्चो वो होती है जो हमारी counting है जो हमारी गिनतियां है 1, 2, 3, 4, 5 कहां तक infinity तक जाएगा बच्चो वैसे एक ध्यान रखना बच्चो infinity कोई number नहीं होता जैसे हम कहें सबसे छोटा natural number क्या होता one सबसे छोटा natural number सबसे छोटी प्राकर संख्या क्या होती है one और सबसे बड़ी अगर हम बात करें तो सबसे बड़ी कोई होती नहीं क्यों क्योंगी इंफिनिटी कोई नंबर नहीं है बच्चो इंफिनिटी अमने लगातार चलती जार यह लगातार चलती जार यह कभी समाप्त नहीं होगी ठीक है बच्चों पराकर संख्या इसलिए भी कहते हैं के प्रकृति की देन हैं भगवान ने हमें यह संख्याएं दी हैं इसके बाद बच्चों होल नंबर इसके बाद होल नंबर यानकी पुरन संख्याएं whole number यान की पूरण संख्या है whole numbers कोण से उतते हैं बच्चो whole numbers यान की पूरण संख्या है बच्चो 0, 1, 2, 3, 4 इनका जो set है वो whole number कहलाता 0, 1, 2, 3, 4, 5 कहा तक infinity तक बच्चो natural number और whole number पूरण संख्या और प्राकिर संख्या में सिरफ इसका difference है 0 का difference है बाकी सेम होता है तो सबसे छोटा अगर हम whole number की बात करें 0 और सबसे बड़ा कोई होता नहीं क्योंकि बच्चे infinity का अरथे लगातार चलती रहेगी कभी समाप्त नहीं होगी तो natural number किसका set है बच्चो 1,2,3,4,5 कहां तक infinity तक और whole number किसका set है 0,1,2,3,4 कहां तक infinity तक तो सबसे छोटा natural number 1 है सबसे बड़ा कोई होता नहीं सबसे छोटा whole number 0 है बच्चो सबसे बड़ा कोई होता नहीं ठीक है तो अब ध्यान से सुनना बच्चो आपके क्यों सरू है या बच्चो को अता फ्रीपूर्ण संख्या क्या था प्रीपूर्ण संक्या क्यों तप्रीपूर्ण संख्या 1962 प्रिपूर्ण संख्याएं या संपूर्ण संख्याएं जिसको कहते हैं बच्चो परफेक्ट नमबर क्या कहते हैं परफेक्ट नमबर बच्चो प्रिपूर्ण या संपूर्ण संख्याएं जो हैं परफेक्ट नमबर कौन से होते हैं बच्चो बच्चो प्रिपूर्ण संख्याएं या संपूर्ण संख्याएं कोण सी होती है तो बच्चो यह होती है छे 28 यह जो संख्याएं है अब बच्चा यहां गडबड क्या करता है देखो यह है पूर्ण संख्याएं क्या है पुर्ण संख्याएं और यह पुर्ण या संपुर्ण संख्याएं ठीक है अंग्रेजी में यह होल नंबर यह है परफेक्ट नंबर तो होल नंबर तो इनका सेट है 0, 1, 2, 3, 4 इन फीट तक और परफेक्ट नंबर है जैसे 6 है 28 है अब होता क्या है प्रिपूर्ण संख्या या संपूर्ण संख्या बहुत बार एक्जाम में आया है बहुत बार एक्जाम में आया है कि में जब प्रिपूर्ण संख्या कौन सी है या संपूर्ण संख्या कौन सी है तो आपको ध्याद रखना 6 और 28 जो है प्रिपूर्ण या सं कौन से है ठीक है बच्चो तो 6 के जो फैक्तर है इसके गुणंखंड है 1 2 3 & 6 बच्चो फैक्तर वो वो पते हैं गुणंखंड वो पते हैं जो उसको पूरा-पूरा डिवाइड कर दे जिससे वह संख्या complete divide हो जाए जिससे वह संख्या पूरा पूरा भाग हो जाती है वो उसका क्या कहलाता है फैक्टर कहलाता है तो 6 के जो फैक्टर है वो कौन-कौन से एच्छ है 1 से डिवाइड होता है बिल्कुल होता है 2 से डिवाइड होता है बिल्कुल होता है 3 से बिल्कुल और 6 से भी उता है भच्छो, ठीक है अब इनका जोड निकालना जरा इनका जोड निकालना 1 पलस 2 पलस 3 पलस 6, जोड कितना हुआ 12, 12 कितना हुआ, 12 तो 6 दुनी 12 क्या है, इससे double है क्या है भच्छो, इससे double है इसी प्रकार भच्छो आप 28, 28 के factor करो, क्या करो 28 के factor, 28 देखो 1 से divide होता है 2 से, 4 से 7 से, 14 से 28 से इन सभी से divide होता है 28, 1 से भाग होता है 2 से, 4 से, 7 से 14 से और 28 से इन सभी से भाग होता है बच्छो अब इनका जोड करना जरा 1, पलस 2, पलस 4, पलस 7, पलस 14 पलस 28 नेट तो इनका अगर हम जोड करेंगे तो बच्छो 56, कितना आएगा, 56, कितना आएगा, 57, तो 28 तो नोनी 56, डबल है के नहीं है, है, तो बच्छो ये क्या है, ये perfect number है, मतलब perfect number बच्छो अगर हम बात करें, सिरफ दो ही नहीं होते बच्छो, जैसे बहुत है, 436 है, चारसो चानवे भी एक परफेक्ट नंबर है बच्चो अगर मैं बात कहूं इक्यासी सो अठाईस है ये भी परफेक्ट नंबर है तो बहुत आते हैं लेकिन हमारे जो काम के वो दो ही है ये क्योंकि प्रिक्षाओं में हर बार जो प्रसन पूछा जाता है हमें पढ़ना क्या होता है बच्चो जो हमारे सलेबस के अकॉर्डिंग हो उतना ही हम पढ़ते हैं बच्चो वैसे कोई ध्यान देना चाहे तो दे भी सकता है चारसो चानवे भी बच्चो एक्यासी सो अठाईस भी बहुत ज्यादा है परफेक्ट नंबर ये डिरेक्ट क्यूशन आता है ओप्षन में मिलेगा आपको इन में से 6 या 28 में से इन में से कौन सा परफेक्ट नंबर है कौन सा प्री पूर्ण या संपूर्ण संख्या है तो आपको देखना अच्छा है तो 6, option कर तो 28 है तो 28, दोनों है तो दोनों कर दो बच्छो, बहुत बार आया आप exam में बहुत बार और बिल्कुल फरी का नंबर है, अगर आपको पता है तो, तो मैं एक बार फिर बताता हूं बच्छो कि परफेक्ट नंबर कोण सा होता है, जिसे 6 और 28, 6 के फैक्टर की 1, 2, 3, 6, एक से बाब होता है, 2, 3, 6, इन सब का जोड़ाया 12, तो 6 दोनी 12, इज़र 28 के फैक्टर हुए 1, 2, 4, 7, 14, 28, तो इनका जोड़ हुआ 56, तो 28 दोनी 56, तो संख्या से डबल हो, संख्या से दुगणा हो, जिस संख्या के सभी फैक्टर्स का, सभी गुणंखंड का जो सम है, उनका योग संख्या से डबल हो, उससे दुगणा हो, तो वो क्या कहलाता है बच्छो, वो कहलाता परफेक्ट नंबर, ठीक है, और एक डेफिनेशन और होत इसी प्रकार बच्चों अगर हम इसमें से 28 को छोड़ दें तो बाकी जो 14, 7, 21, 24, 27, 27, 28 कितना या 28 संख्या के बराबर तो इसकी दो डेफिनेशन उतीम बच्चों ध्यान रखना एक तो यह उती है सभी संख्यां सभी फैक्टर का सम सभी गुणनखंडों का योग संख्या से डबल हो दूगणा हो और दूसरा ही होता है स्वेम को छोड़ के जैसे यहाँ 6 छोड़ दिया यहाँ 28 छोड़ दिया स्वेम को छोड़ के बाकी फैक्टर का सम बाकी गुणनखंडों का योग संख्या के बराबर हो सभी का योग संख्या से डबल हो सभी फैक्टर का या लाती बच्चों आपकी परफेक्ट नमबर तो इन दो को जरूर ध्यान रखना बच्चों और कुछ आपको ध्यान रहे ना रहे उसकी डेफिनेशन ध्यान रहे ना रहे लेकिन ये ध्यान रखना अच्छे और 28 जो है प्रिपूर्ण या संपूर्ण संख्याएं है वो जो है आपकी परफेक्ट नंबर है ठीक है कर लोगे बच्चो एक आता है आपका पूरण वरग संख्याएं पूरण वरग संख्याएं पूरण वर्ग संख्याएं क्या होती है पूरण वरग संख्याएं जिसको हम कहते हैं परफेक्ट स्केयर नंबर, परफेक्ट स्केयर नंबर, पूरण वरग संख्याएं वो तीम बच्चों जिनके स्केयर रूट पूरे निकलते हैं, जिनके स्केयर रूट, जिनके वरग मूल पूरे निकल जाएं, जैसे बच्चों 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81, 100, 121, 144 and so on. ठीक है, तो बच्चों ये मिलती जुलती चीजें में ध्यान रखना, कि अगर आपको पूरण वरग संख्याएं पूछे, परफेक्ट स्केयर नंबर, तो जिनके स्केयर रूट कंपलीट निकलते हैं, वो बताना है, अगर आपको पूछे, परफेक्ट नंबर, क्या पूछे, परफेक्ट नंबर, प्रिपूर्ण या संपूर्ण संख्या, तो 6 और 28, ठीक है, इसके लाँ बच्चों, अगर आपको पूछे, होल नंबर, पूरण संख्याएं, तो 0, 1, 2, 3, 4, इंफ्रिट तक, वो सारी है, ठीक है, आगे चलते हैं बच्चों, बच्चों, एक होता है, या एक बहुत इंपोर्टेंट क्यूशन में आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ, थोड़ा सा ध्यान देना बच्चों, बहुत इंपोर्टेंट क्यूशन है, रामा नूजन नंबर, यानकी रामा नूजन संख्या, रामा नूजन संख्या, तो बच्चों, आपको कमेंट कर के बताड़ा की रामा रुजन नंबर जो है वो कोण सा होता है, रामा रुजन संख्या जो वो कोण सी होती है, ठीक है तो बैचो रामा रुजन नंबर बहुत बार एक्जाम में आया हिए भी, ये भी फरी का नमबर होता है बेचो गर बच्चे ने पढ़ रखा तो ये चीजे बिल्कुल आसान अगर पढ़ नी रखा तो बच्चो फिर उसके लिए बहुत मुश्किल होती है तो रामानुजन नमबर जो है वो होता है 1729 किसको कहते है 1729 को 1739 जो है वो रामानुजन नमबर है यो रामानुजन भी नंबर बहुत हैं बहुत संख्याई हैं ठीक है लेकिन हम सिर्फ उनके बारें बात करेंगे में निवह नां नाम ह् है तो याप छो यह पता होगा कि रामानुजन जुछ है वह भारत के बहुत हम strategies है हमारेग मारत के बहुत बड़े mathematician हुए, उनका नाम है रामानुजन, ठीक है, इतने बड़े mathematician थे वो, कि मात्र 32 साल की उमर में एक्सपैर हो गए, और इतने concept छोड़ गए, आज तक वो पूरे sol नहीं हुए, और सबसे ज़्यादा उन्होंने, सबसे ज़्यादा जो काम किया, वो number system पे किया था, रामानुजन ने, ठीक है, और इतने ज़्यादा talented थे, कि उस समय के सबसे top के, जो mathematician माने जाते थे, जो लंदन के थे, hardy, उन्होंने उसे अपने पास बुलाया, ठीक है, अपने पास बुलाया, और अपने assistant के रूप में काम करने के लिए कहा, और hardy भी उनकी परत रहता है, और जब रामानुजन से पूछते थे, आपको जो है, वो इतनी छोटी उमर में, इतना मैथ आपने कैसे सीखा, तो पता है, वो क्या कहते थे, कि मेरी कुल देवी मुझे बताती है, मेरी कुल देवी, नामगिरी देवी जो है, वो मुझे बताती है, ठीक है, तो प एक जैसा कूछा कि आपको को यहां तक आने में कोई तकलीफ तो नहीं वी तो विचिको रामानुजन को जवाब देते हाड़ी क्या कैते जैसले यह तक आने में तो कोई विशेष तकलीफ नहीं अैड यह हूं उसका नंबर बड़ा बोरिंग था अब रामानुजन ठेरे बहुत बड़े मैथमेटीशन अंकों के साथ खेलना जानते थे बोले ऐसा कौन सा नंबर है जो बोरिंग हो क्या नंबर था टेक्सी का तो उन्होंने बताया 1729 यह उस टेक्सी का नंबर था बैच्चों जिसमें हार्डी बैठके आये थे रामानुजन से मिलने के लिए तो क्या नंबर बता उन्होंने क्या नंबर था टेक्सी का 1729 1739 तो रामानुजन ने का रहे हार्डी तो इतना बड़ा मैथमेटीशन हो कि इसको बोरिंग नंबर कह रहा है यह ते बहुत इंट्रस्टिंग नंबर है यह से छोटी संख्या है जिसको दो अलग अलग तरीके से दो संख्याओं के घनों के योग के रूप में लिखा जा सकता है यह वो सबसे लिश्ट नंबर है जिसको दो डिफरेंट वे से दो संख्याओं के क्यूब के सम के रूप में लिखा जा सकता है बैच्चो वो कौन-कौन से हैं एक तो इसको आप लिख सकते हो दस की तीन प्लस नो की तीन क्योंकि दस की तीन होती हजार और नो की तीन होती है 729 तो कितना बणा 1739 और दूसरा बच्चो अगर हम बात करें तो दूसरा इसको लिखा जा सकता है 12 की 3 13 पलस एक की 3 12 का क्यूब प्लस वन क्यूब बारा क्यूब होता है 1728 1728 पलस वन क्यूब 1 is इकल टू 1729 तो यह वो सबसे छोटी संख्या है जिसको दो डिफरेंट वे से दो संख्याओं के क्यूब के सम के रूप में लिखा जा सकता है सबसे छोटी संख्या जिसे दो अलग-अलग प्रकार से दो तरीके से दो संख्याओं के घनों के योग के रूप में लिखा जा सकता है बच्चो और इसकी खोज किसने की रामानुजन ने तो उन्ही के नाम पे इसको क्या करते हैं रामानुजन नंबर कहते हैं बच्चो ठीक है कई बार एक्जाम में ये दिया जाता है हार्डी रामानुजन नंबर हार्डी रामानुजन संख्या तो वो भी यही है बच्चो क्योंकि रामानुजन ने इसकी खोज की और किस के साथ वारतालाप में खोज हुई तो बच्चो हार्डी के साथ तो रामानुजन जो है वो इस तरह जवाब देते थे जैसे कोई भी क्यों सुनन से किया तो तपाक से उसका जवाब देते थे बच्चो बहुत ही talented mathematician थे तो रामानुजन नंबर भी सिर्फ एक नहीं बच्चो 1729 और भ बहुत है अनिगनते लेकिन हमारे जो बार-बार एक्जाम में पूछा जाता है वो बच्चो 1729 डिरेक्ट क्यों सनाता है बच्चो 1729 रामानुजन नंबर आगे से ध्यार रखना कोई पूछे रामानुजन संख्या कोण सी है 1335 क्यों है वो कारण मैंने आपको बता दिया कि दो डिफरेंट वेश है दो अलग अलग तरिके से दो शंक्याओं के घ्रनुक योग के रूप में लिख़्ी जा सकती है इसलिए बच्चो एक ओती है पॉलीडरम संख्याए पॉलीडरम संख्याए कि पॉलीडरं नमबर नमबरast we pray पूद थें नमबर वह स्त Kang स तुल तक छूब से सेंघा सिधाएग समान हों जासे वान टू वान तू वन नेखा इदर से पढ़िए इदर से पढ़िए बंट उन तो ऐसी संख्यां को दोने तरब से क्या हो समान हो कर लोगे बच्चो तो बच्चो देखिए निर्ण में से कौन सा एक प्रिपूर्ण संख्या है देखो मैंने बता था ना तो हर्याना SSC जो है वो बच्चो दो तीन बार ये क्यूस्टन पूछ सुकी है हर्याना SSC की अगर हम बात करें तो दो तीन बार ये क्यूस्टन पूछ सा जा सुका है कि कौन सी एक प्रिपूर्ण संख्या है एक परफेक्ट नंबर तो बच्चो छे बिलकुल है सोला नहीं होता क्योंकि सोला परफेक्ट स्केर नंबर है पूरण वरग संख्या 28 ये भी है बच्चो तो 6 और 28 बहुत A and C कर लोगे बच्चो तो ये हर्याना SSC में जो है दो से तीन बार ये क्यूस्टन आए बच्चो अगला बच्चो निर्वे से कौन सा रामानुजन संख्या है कौन सी जो है वो रामानुजन संख्या है तो इन में से कौन सा रामानुजन नंबर है बच्चो तो डिरेक्ट यो क्यूस्टन आते हैं बच्चो ये डिरेक्ट इस तरह क्यूस्टन आते हैं और ये भी जो है कई बार कई जो आगे जियाम की बात करें तो इसके बाद हम पड़ेंगे ओड नंबर यार्रिक विशम संख्याएं उड नंबर यार्रिक विशम संख्याएं अब बिच्व यह चीज आपको पढ़ी भी लगती हैं क्योंकि आप बदस्पन से इन चीज़ों को पड़ने लगे थे मैंने आपको कहा था कि बिल्कुल basic से चलेंगे बच्चो बिल्कुल zero standard से चलेंगे और basic से high तक आपको लेके जाएंगे लेकिन बच्चो इनके question कैछे पूछे जाते हैं वो मैं आपको अभी बताऊंगा ठीक है हम पढ़ तो लेते हैं इनको लेकिन इसे related जब question आते हैं तो व देखना इस concept के बाद कितने अच्छे question इसमें पूछे गए है और नंबर विसम संख्याएं तो आप जानते हो जो दो से डिवाइड नहीं होती जो दो से भाग नहीं होती जो दो से भाग नहीं होती वो क्या होती बच्चो विसम संख्याएं जैसे one three five seven nine and so on ठीक है और बच स्था करूं समसंख्याएं समसंख्याएं even number समसंख्याएं even number समसंख्या होती है जो दो से भाग होती है जो दो से डिवाइड हो जाये जो 2 से complete divide हो जाए तो उसे हम क्या कहते हैं बच्चो उसे हम कहते हैं even number sum संख्याए और जो 2 से divide नहीं होती वो कहलाती है बच्चो old number we sum संख्याए ठीक है जैसे 2, 4, 6, 8 कहां तक infinity तक बच्चो ठीक है बच्चो दो से divide होने के लिए आपको पता है कि दो से कौन सी संख्याए डिवाइड होती है दो से वो संख्याए डिवाइड होती है बच्चो जिनका जो unit digit है 0, 2, 4, 6 या 8 हो जिसके अंत में 0, 2, 4, 6 या 8 हो तो वो 2 से divide हो जाती ह ठीक है और जिनके अंत में 0, 2, 4, 6, 8 हो वो क्या है वो आपकी even नंबर है समसंख्याए है और जिनके अंत में 0, 2, 4, 6, 8 नहीं है वो क्या है ओड नंबर है वी समसंख्याए है बच्चो ठीक है तो बच्चो अगर हम बात करें minus 1, minus 3, minus 5 ये भी सारी क्या है ओड है ये सारी क् जीरो की पूछे आपसे जीरो क्या है अगर यह पूछले बच्चो जीरो क्या है जीरो एवन है के ओड है तो आपको पतावना चीए बच्चो जीरो जो है वो एवन नंबर है क्या है एवन है समसंख्या है क्यों क्योंकि जीरो दो से डिवाइड होता है जीरो जो है वो दो से जिवाइड ही करेंगे, 0 कुछ से डिवाइड करेंगे, 2 से, 2, 0, 0, complete, डिवाइड हो गया, इसका मतलब 0 क्या है, क्योंकि बच्छों, definition में सिर्फ इतना ही तो है, जो 2 से डिवाइड, even, 2 से डिवाइड नहीं, और, तो यह तो 2 से डिवाइड हो, कियो complete, 0 को 2 से डिवाइड ह दो जीरो जीरो complete divide complete divide इसका मतलब यह क्या है बच्छो इसका मतलब 0 क्या है even है बच्छो जीरो क्या है even है और वैसे भी एक चीज और देखो बच्छो एक चीज से और हम इसको समझते हैं कि यह even कैसे है बच्छो ओड आप जानते हो 1 3 5 7 infinity तक माइनस 1 माइनस 3 माइनस 5 माइनस infinity ठीक है तो कोई भी दो ओड नमबर हो कोई भी लगातार दो ओड नमबर दो विसम संख्याई हो लगातार उन में 2 का डिफरेंस होता मेंसा देखो यहां 2 का डिफरेंस यहां 2 का डिफरेंस है ठीक है इसी प्रकार अगर मैं इधर से बात करू इन में 2 का डिफ्रेंस है, इन में 2 का डिफ्रेंस है, यहां भी 2 का डिफ्रेंस है, ठीक है, अब हम स्पोज कर लेते हैं, 0 जो है, वो even नहीं है, हम लेते हैं, 0 even नहीं है, 2, 4, 6, 8, 10 इस परकार, माइनस 2, माइनस 4, माइनस 6, माइनस 8, माइनस infinity तक, ठीक है, तो अब एक चीज देखो बच्चो, किन में 2 का डिफ्रेंस है, यहां 2 का, यहां 2 का डिफ्रेंस है, यहां भी 2 का, यहां भी 2 का, यहां भी 2 का, और यहां कितना डिफ्रेंस हुआ, यहां 4 का डिफ्रेंस हुआ, ब देखो यहां भी 2 का difference यहां भी 2 का difference इसलिए ध्या रखना अगर 0 के बारे पुछे तो बच्चो 0 जो है वो even है वो क्या है even है क्योंकि 0 को 2 से divide किया जक्ता 0 बटा 2 0 ठीक है हाँ अगर आप कहोगे 2 बटा 0 यह infinity बच्चो यह क्या है infinity किसी भी किसी भी संख्या से 0 को भाग करोगे तो 0 आता है लेकिन किसी संख्या को 0 से बाग करोगे वो infinity होता है बच्चो मतलब मतलब यह है कि 0 का जो उल्टा है वो infinity होता है और infinity का उल्टा जो है वो 0 होता है बच्चो infinity का उल्टा क्या होता है 0 0 का उल्टा infinity और infinity का उल्टा 0 ठीक है कर लोगे बच्चो आगे देखिए अब कुछिन की प्रॉपर्टीज के बारे में देखिए सम और वी सम संख्याओं की प्रॉपर्टीज के बारे में देखिए बच्चों, दो सम संख्याओं का योग सदयव एक सम संख्या होती है दो सम संख्याओं का योग सदयव एक सम संख्या होती है जैसे बच्चो देखो 2 एक सम संख्या है, 4 भी एक सम है, दोनों का योग कितना वा 6, 6 भी सम है मतलब sum of 2 even number is also even, even प्लस even, even हो जियेगा इसी प्रकार बच्चो दो विसम संख्याओं का योग भी सम होता है दो विसम संख्याओं का योग भी क्या होता है बच्चो सम होता है जिसे 3 क्या है विसम है 5 क्या है विसम है तो 8 क्या है सम और अगर बच्चो एक सम और एक विसम संख्याओं अगर आप जोड़ोगे तो इनका जोड हमें सा विसम आता है जैसे दो सम है बच्चो तीन वी सम है जोड पांच क्या आया वी सम तो यह चीज ध्यार रखना इस से रिलेटिड क्यूस्टन बहुत मार आते हैं अच्छे-च्यूस्टन आते बच्चो अभी हम उस पर डिसकस करेंगे देखो कैसे क्यूस्टन आते हैं तो अगर दोनों की दोनों सम है सम प्लस सम जोड क्या आएगा सम ठीक है कोई भी दो विसम है दोनों विसम तीन विसम पांच विसम जोड क्या आठ सम एक सम दूसरी विसम है जैसे दो सम है तीन विसम जोड आया पांच यह भी क्या आया विसम तो दो सम संख्याओं का जोड सदैव सम एक सम और एक विसम का जोड हमेशा विसम होता है बच्चो ठीक है बच्चो दो सम संख्याओं की गुणा सदैव सम होती है दो सम संख्याओं की गुणा सदैव क्या होती है सम से दो सम है चार सम है दोनों की गुणा आठ क्या ही सम ठीक है और दो विसम संख्याओं की गुणा दो विशम संख्याओं की गुणा सदय विशम होती है दो विशम संख्याओं की गुणा सदय विशम होता है जिसे तीन विशम है पांच विशम है बच्चो तो गुणा 15 क्या ही विशम और एक सम और एक विशम संख्या इनकी गुणा सदय विशम होती है जिसे दो सम तीन विशम छे क्या या सम तो यह आपको ध्यान रखने दोनों सम संख्या उनकी गुणा सम दोनों विशम उनकी गुणा विशम एक सम एक विशम की गुणा अमेशा सम अगर यह याद ना रहे ना बच्यों तो भी कोई बात नहीं, आप कोई भी दो एक्जम्पल लेके सॉल कर लीजिए, कोई भी दो एक्जम्पल लेके सॉल कीजिए, उनका जो result आएगा, क्योंकि जो concept होता है, वो universal होता है, वो सब पे लागू होना चाहिए जैसे हम नहीं हाँ, ये दो संख्याई 7, दोनों सम ली आपको योऊर ले लिये, 4 और 6 और 6, दोनों को जोड़ोगे 10 4 और 6, दोनों 충분 करोगे 24, समी आया, ठीक है यहाब जैसे 7 और 11 ले लिया, 11 और 7, 18 सम आया, 11 गुणा 7 11 विसम, 7 विसम 87 विसम है, उस प्रकार अगर भूल भी जाओ तो कोई भी दो एक्जम्पल लेकि इनको सॉल कर लीजिए ठीक है अब इन से रिलेटेड क्यूस्टन देखिए बच्चो यह देखिए एक तो क्यूस्टन जैसे हमें उस कंसेप्ट का पतावनाच यह उससे रिलेटेड सीधा आ जाता है ट्री और फाल्स में कोण सा कथन सक्ट्य है या कोण सा असक्ट्य है इस प्रकार से और दूसरा इस टाइफ से क्यूस्टन बच्चो यह देली पुलिस में आयवा क्यूस्टन है डेली पुलिस में आयवा क्यू समसंख्या होगी तो इन में से कौण सी ओड नंबर होगी तो इवन और य भी क्या है एवनट तुमने बताएं इन मेंसे कौन सी ओड होगी तो बच्चो पहला X की पावर Y ये तो even होगी ये ओड नहीं हो सकती अगर आपको ना समझ में आए तो आप यू कर सकते बच्चो जैसे एक संख्याप ने 2 लेली एक 4 लेली कोई भी मरीक दो इक्जंपले के सौल कीजिए तो 2 की पावर 4 दो की पावर 4 कितना वहाई होला ये तो ओड नहीं होई तो ये आंसर नहीं हो सकता हमारा x गुणा y अभी तो आमने पढ़ा था x भी क्या है even और y भी क्या even 2 even का जो गुणा है अभी आमने पढ़ी थी बच्चो क्या even दोन्नोंगर sum है अभी तो आमने पढ़ा था बच्चो ये देखो दोन्नोंगर sum है तो गुणा sum होती है ये order नहीं हो सकती, ठीक है, अब यहाँ देखो, x प्लस y, x प्लस y, even और even का sum क्या हुआ, sum, और x, y, दो even है, उनकी गुणा भी क्या हुआ, sum, अब दुनों sum फिर जोड दिये, तो sum क्या हुआ, sum ही हुआ, even हुआ, मैंने का बच्यों, चाहिए आप दो example लेके सोल कर लो, एक लेक चार, तो 2 गुणा 4, कितना हुआ, 8, ये तो sum है, यहा, 2 प्लस 4, प्लस 2 गुणा 4, 8, 4, 12, और 2, 14, ये भी sum है, ना ये हुआ, ना ये हुआ, तीन निवे तो चोथा तो अंसर होगा, अरे 4 में से एक तो है, तीन निवे तो चोथा होगा, बाकि इसको भी सोल करके लो, ये 2 है, ये 4 है, प्लस में 1 है, 6 और 1 है, 60, जो की क्या है, जो की क्या है बच्चो, ये odd है, ठीक है, कर लोगे, तो बच्चो, next question है, ये आप करोगे, ये आपके लिए question बच्चो, यदि X था Y सम संख्याएं हैं, दोनों even हैं, इन में से कौन सी V सम होगी, ये भी देली पुलिस में आया हो, बच्चो, देली पुलिस में आया हो, ये भी ठीक है, तो इसको भी या तो आप क्या करोगे, आपको सीधा concept पता है, तो आप बच्चो, direct कर दोगे, ये इस cancer होगा, और अगर नहीं पता, तो कोई भी दो example ले लीजिए, दो even नमबर कोई भी ले लीजि पता है, even number, उसको हम 2M की form में लिख सकते हैं, किसी भी सम संख्या को हम किस form में लिख सकते हैं, 2M, क्योंकि ये 2 से divide होनी चाहिए, तो 2M है, 2 से divide हो जाएगी, 2 से 2 cancel, तो कोई भी सम संख्या है, कोई भी even number है, उसको किस form में लिखा जाशता है, उसको 2M, 2P कहलो, 2Q कहलो, की बात है, बच्चों, क्योंकि दो इन में क्या हो जाए, cancel, ये सारी क्या even, तो किसी भी even number को, किसी भी सम संख्या को, 2M के रूप में, या हम कह सकते है, 2P के रूप में, 2Q के रूप में, 2X के रूप में, लिखा जा सकता है, जहां, M, P, Q, X, कोई भी integer हो सकता है, अच्छा एक बात देखना अब, बच्चों, जैसे 4 एक सम संख्या है, 4 क्या है सम, इससे अगली, इसमें एक जोड़ोगे, 5, क्या होगी, विसम, इससे पिछली, इसमें से एक गटा होगे, तो भी क्या होगी, विसम, बच्चों, सम से अगली विसम होती है, 4 से अगली 5 विसम, सम से किसली भी विसम होती है चार में से गटाय तीन वो भी विसम अब चार सम है तो सम को हम किस रूप में लिख सकते हैं टू एम के रूप में सम को किस रूप में लिख सकते हैं टू एम के रूप में तो बच्छो यह क्या होगा चार प्लस एक है तो चार तुमने टू एम लिख द जो ओर नंबर है उसको किस फोर्म में लिखा जाकता है तो म मैंने कहा था अगर आपको इतना पता है तो आप देखो आरामसे बता दोगे क्योंकि x sum y sum तो इन दोनों की गुणा x y क्या होगी sum और sum प्लस 1 2m प्लस 1 बस और नहीं तो मैंने बता बच्यो क्या करो कोई भी दो एक्जम्पल लेलो बिज़ेसी ये 2 ले लिया ये 4 ले लिया तो 2 कुणा 4 8 प्लस 1 9 9 क्या होगया पहले हमारा अंसर बन गया या रखोगे 2 प्लस 4 6 और 4 दोनी 8 14 ये sum बनी ये 3 दोनी 6 प्लस 4 10 ये भी sum बनी ये 2 प्लस 4 6 प्लस 2 8 ये भी sum बनी बच्यो ठीक है कर लोगे तो आगे चलें आगे देगे बच्यों इसके बाद आगे हम सुरू करते हैं प्राइम नंबर मतलब आभाज्य संख्याएं आभाज्य भी कह सकते हैं बच्यों रूड भी कह देते हैं आभाज्य या रूड संख्याएं ठीक है प्राइम नंबर्स आभाज्य संख्याएं या rude संख्याएं बच्चो ठीक है तो ऐ बाजय संख्याएं क्या होती है यह बच्पन से ही पढ़ते आए हैं वैसे तो बच्चो हम पढ़ते हैं बेजो खुद के अलावा और एक के अलावा किसी और से divide नहीं होती हम अक्सर इसकी यह definition पढ़ते आए है कि जो एक से भाग और खुद से भाग एक और खुद को छोड़ के बागी किसी से भाग नहीं होती किसी से divide नहीं होती उसको हम कहते हैं आए भाजया है प्राइम नंबर रूड संख्याएं ठीक है बच्चो लेकिन बच्चो इसकी definition थोड़ी से different होती है मैं उस definition का प्रियोग करूँगा अब यहाँ पे हमने सिर्फ इतनी पड़ी है हमने definition क्या पड़ी है जो एक और स्वेम के अलावा बाकी किसी से divide नहीं होती खुद को छोड़ के एक को छोड़ के किसी और से भाग नहीं होती वो सारी क्या होती है वो सारी आभाज्य होती है मतलब हमने यह पड़ा है बच्चो तो इसकी definition जो मैं अब आप से बात कर रहा था परिभाशा की वो तक the natural number the natural number which has two different factors which has two different factors which has two different factors one is one and the other is the number itself यह पच्चो अड़्यक्तिस की definition ठीक है की ऐसी प्राकृत संख्या ऐसी प्राकृत संख्या जिसके दो भिन गुणंखंड हों जिसके दो भिन गुणंखंड हों मनलब दो अलग अलग गुणंखंड हों दो भिन गुणंखंड हों एक गुणंखंड वन हो तो था दूसरा संख्या स्वेम हो दूसरा संख्या स्वेम हो यह होती बच्यों अड्जेक्ट डेफिनेशन इसके वैसे तम यह पढ़ लेते हैं कि खुद को छोड़के को छोड़के किसी और से डिवाइड नहीं हो पिवो आई बाज्या है लेकिन अड्जेक्ट डेफिनेशन जो है वो यह हो तीस की उसमें क्या ध्यार रखना है कि two different पहली बात तो सिरफ दो फैक्टर हो कितने फैक्टर हो दो गण खड़ो दूसरी बात वो different हो दोनों अलग-अलग हो और उन में से एक तो one होना चाहिए और दूसरा number itself नंबर जो है संख्या खुद होनी चाहिए से बच्चे हम कहें दो तो दो गुणा एक सिरफ दो फैक्टर है सिरफ दो फैक्टर है एक two है दूसरा one है एक संख्या खुद है दूसरा एक है तीन तीन गुणा एक सिरफ दो फैक्टर हैं दोनों different है दो फेक्टरें दोनों different है एक नमबर स्वेम है दूसरा 1 है 5 5 into 1 तो सिरफ दो फेक्टरें दोनों different है एक नमबर खुद है दूसरा 1 है बच्चो आप यहां ध्यान रखना 1 is the universal factor 1 is the universal factor 1 को क्या का जाता है बच्चो universal factor एक जो है वो सारव गुणनखड है एक सारव गुणनखड है मतलब सम का गुणनखड है गुणनखड फेक्टर मैंने पहले ही बता था बच्चो जो संख्या को divide करते है मतलब एक सम को divide करता है तो 1 is universal factor एक जो बच्चो वो क्या है सारव गुणनखड है ठीक है कर लोगे तो आगे चलते हैं बच्चो यह देखिए हम बात कर रहे थे एब आजे संख्याओं की prime number rude संख्या है जिसके दो different factor हो दो भिन गुणनखड हो एक एक को दूसरा संख्या खुद हो तो सबसे छोटी prime number होता है बच्चो 2 सबसे छोटी एब आजे संख्या क्या होती है 2 उसके बाद 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 ठीक है बच्चो इसके बाद अगर हम बात करें 53 59 61 67 71 73 53 59 61 61 61 83 79 89 83 इसके बाद बच्चो 89 और 97 ठीक है तो बच्चो ये भी आपको ध्यान रखनी चाहिए इन से रलेटिट भी बड़ है रखना हैं अभी हम ंडिस्कस करेंगे मैं आपको पहले ही बता था कि हर कंसेप्ट के बाद हम उसके किनुष्सन जरूर डिस्कस करेंगे और जादा सी जादा क्यूस्टन डिसकस करेंगे आपको भी practice के लिए जादा सी जादा क्यूस्टन मिलेंगे क्योंकि बच्चों सिर्ब concept सीकने से math नहीं आसकता उसके आपको बार-बार questions की practice करनी पड़ेगी जितने जादा practice करोगे उतना ही math आसान होता जाएगा इसलिए concept सी किये बार-बार उसकी प्रैक्टिस कीजिए तो बचो इस सर लेटिड क्यूसन क्या आते हैं वो देखिए पहली बात सबसे छोटी आई भाज्य संख्या बहुत बार पूछते हैं लिस्ट प्राइम नंबर सबसे छोटी आई भाज्य संख्या समसे छोटी आई भाज्य संख्या तो वो क्या है टू लिस्ट प्राइम नंबर पहली बात दूसरी बात बच्यो टू इज only one number which is E1 prime अगर आपसे पुछे E1 prime E1 prime का आर्थ है some A bhajj तो some A bhajj इस दुनिया में A की संख्या है बेच्चो और वो है 2 some A bhajj A की संख्या है 2 is the only E1 prime जो some होने के बावजूद A bhajj है 2 is the only number which is E1 prime some A bhajj संख्याओं की संख्या कितनी है तो सरफ एक है और वो संख्या कौन सी है 2 2 एक मत्रेशी संख्या जो some होने के बावजूद A bhajj है बाकी सारी A bhajj संख्याओं देखो आप सारी की सारी ये क्या है विसम है बाकी क्या है सारे के सारी विशम है बच्चो ठीक है तो यहाँ आपको जो question पूछते हैं कई बार एक तो यह पूछते हैं बच्चो एक से 25 तक प्राइम नंबर कितने हैं एक से 25 तक जो है वो प्राइम नंबर एबाजय संख्याएं कितने हैं तो बच्चो नो है यहाँ तक हो जाएगा 25 तक एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठो, नो, ठीक है, बच्चों, अगर एक से पचास पूछता है, एक से पचास तक, आए भाज्ये संख्याएं कितने है, कितने, प्राइम नंबर है, वन, टू, फिप्टी, बहुत वारा है बच्चों, एकजाम में, तो यह है पंदरा, एक से पचास तक, पचास तक यहां तक हो जाएगी बच्चों, यहां तक 9 होगी थी, 10, 11, 12, 13, 14, 15, बच्चों, इक्यावन से 100, 51, इक्यावन से 100 तक, आए भाज्ये संख्याएं कितनी है, तो बच्चों, यह है 10, कितनी है, 10, इक्यावन से 100, यह 10 है बच्चों, ठीक है, औ और एक से सो कितनी है यह बहुत बार एक्जाम में आया है एक से सो तक आप भाजय संख्याओं की संख्या कितनी है पत्चीस है बच्चो तो यह आपको डिरेक्ट याद होने चाहिए बच्चो और आप भाजय संख्याओं भी आपको याद होने चाहिए सो तक तो कम से कम कौन क कि उस सुनाया 15 कि क्यावन से सो तक है बज़े संख्याई 10 कि एक से सो तक 25 बैच्चों देली पुलिस में ये भी पूछ लिया था एक से 30 तक कितनी है एक से 30 तक चलो ये तो मेरे याद होगी एक से 25 तक जानते हैं एक से 50 तक बहुत बार आए पंद्रा है ये क्यावन से 100 तक दस है और एक से 100 तक तो भोती बार आए 25 है बहुत बार एक्जाम ने आया है लेकिन उन्हें पूछ लाए एक से 30 तक तो एक से 30 तक तबी करोगे ना जब आपको आपको आप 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 पताओंगी कौन कौन सी हैं तो बच्छों 25 तक कितनी थी नो 30 तक तो यहां तक आगे 31 आ गया तो एक से 30 तक कितनी 10 कई बार यही पूछ लेता है सिंपल बिल्कुल सिंपल क्यूशन हम गलत करते हैं कि पहली 5 आप बाजय संख्याओं का योग ज्याद कीजिए तो इस तरह का क्यूशन भी बच्छों बहुत बार एक्जाम जाया है तो फिर बच्छे को अगर पता ही नहीं है कौन कौन सी होती है कई बच्छे यह कर देते हैं तो गया गलत है पर दो है बाजय तीन है बाजय पांच है साथ है नो नो तो भाजय है बच्छों तीन से भाग होती है तो यह अगर हम लेंगे तो मारा योग भी गलत होगा तो पा बाद बच्चो एक और बड़ा इंपोर्टेंट की उस्त्तनाप के लिए कि अगर हम यह कहें कि तीन से बड़ी किसी भी आभाज्य संख्या को तीन से बड़ी किसी भी आभाज्य संख्या को किस रूप में लिखा जा सकता है किस रूप में लिखा जा सकता है कि तीन से बड़ी किसी भी आभाज्य संख्या को किस रूप में लिखा जा सकता है बलब तीन से बड़ी कोई कोई भी प्राइम नंबर है उसको किस फॉर्म में लिखा जा सकता है तो उसको लिखते हैं बच्चो 6 क्यों पलस माइनस 1 6 क्यों पलस माइनस 1 तीन से बड़ी कोई भी प्राइम नंबर हो किन से बड़ा बच्चों उसमें 3 सामिल नहीं है 2 सामिल नहीं है 3 से बड़ा कोई भी प्राइम नंबर उसको किस टॉम में लिखा जाता है 6yes तो 6 इन प्लस उन्हान की टॉम में और या 6 इन K唉स तो माइनस टॉम तो 6 क्यों माइनस 1 जिसे 7 बच्यो इसको लिशुतते हो 6 कम 6 प्लस 1 तो 6 क्यों प्लस 1 बच्यों 11 है लिख सकते हो ना 6 दोनी 12 माइनस 1 तो 6 क्यों माइनस 1 6Q-1 से बच्चो 13 है तो लिख सकते हो ना 6 दोनी 12 पलस 1 तो 6Q-1 बच्चो आप कोई भी आप 3 से बड़ी कोई भी आप भाज्य संख्याल लिखोगे या तो 6Q-1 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 या 6Q-1 की फोर्म में लिखी जाती है ठीक है कोई भी लो आप जैसे बच्चो गर हम ये बात करें कि अगर हम कहें हमारे पास है 47 47 को लिखोगे 688-1 688-1 तो ये क्या है 6Q-1 ठीक है लेकिन बच्चो या एक बात और भी ध्यान रखना हमने ये पड़ा है कि 3 से बड़ी कोई भी आप आजे संख्या को 6Q-1 के रूप में लिखा जा सकता है लेकिन बच्चो जो संख्या 6Q-1 के रूप में लिखी जाए वो जरूरी नहीं है 6Q-1 या 6Q-1 के रूप में लिखी जाने वड़ी हर संख्या आप आप आज्ये हो ऐसा जरूरी नहीं है हाँ, प्रतेक ऐ बाज्य संख्या को तीन से बड़ी, कोई भी बाज्य संख्या हो उसको या तो 6 के उप्लस 1 की फॉर्म में लिखा जा सकता है या 6 के उप्लस 1 की फॉर्म में लिखा सकता है लेकिन हर संख्या जो 6 के उप्लस 1 या 6Q-1 की फॉर्म में लिखी जा सकती है वो जरूरी नहीं है ऐ भाज्य हो कैसे जैसे बच्चों देखो 25 एक संख्या है 25 एक संख्या है 25 को हम लिख सकते हैं 6 चोबिस प्लस 1 यानकी 6Q-1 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 की फॉर्म में लेकिन ये ऐ भाज्य है नहीं है 6Q-1 की फॉर्म में लिखा जा सकता है लेकिन 6Q-1 की फॉर्म में लिखी भी हर संख्या ए भाज्य हो ये जरूरी नहीं होता ठीक है बच्चों कर लोगे इसके बाद बच्चों ट्विन प्राइम्स बदब जुडवाँ ए भाज्य बच्चों हर चीज हम बिलकुल बेसिक से बिलकुल आराम से करेंगे हमें कोई जल्दी नहीं है आपको सीखना है बच्चों ठीक है तो देखिए उनसे रिलेटिड क्यूस्टन भी करेंगे कैसे क्यूस्टन पूछे रते हैं बच्चों वो हती है जिन आपाज्य संख्याओं में जिन प्राइब नंबर में केवल दो का डिफरेंस हो केवल कितना डिफरेंस हो केवल दो का डिफरेंस हो जिन आपाज्य संख्याओं में जैसे बच्चों देखो हमारी ये संख्याओं थी आई भाज्ये 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, 31, 37, 41, 43, 47 इस प्रकार थी ना बच्चो तो इन में देखिए तीन और पाँच में कितना डिफरेंस है दो का डिफरेंस है तो ये ट्विन प्राइमस है ये क्या है जुडवा आई भाज्ये जिन आई भाज्ये संख्याओं में पाँच और साथ ट्विन प्राइमस है केवल दो का डिफरेंस है 11, 13 ट्विन प्राइमस है 17, 19 ट्विन प्राइमस है 39, 31 जुडवा आई भाज्ये 41, 43 ये क्या है जुडवा आई भाज्ये जिन प्राइम नंबर में जिन आई भाज्ये संख्याओं में केवल दो का डिफरेंस हो उनकों कहते हैं ट्विन प्राइम यानकी जुड़वां आई भाज्ये संख्याओं ठीक है तो बच्चों बात करें एक से पचास तक twin prime कितने हैं 6 जोड़े कितने हैं जुड़वाए भाज़े कितनी है 6 जोड़े एक 3-5 का जोड़ा एक 5-7 का 2-11-13-3-17-19-4-39-31-35 और 41-43-6 और बच्चों गरम 51 से 100 के बीच की बात करें तो सिरफ 2 जोड़े होते हैं twin prime के 51 से 100 के बीच सिरफ 2 कौन से हैं बच्चों 1-69-61 का होता है और 1-71-73 का होता है बाकि कोई नहीं होता देख लो चाहिए आप हमने लिष्ट बढाई थी अभी थोड़ी दिर पहले यह देखिए सिरफ कौन से हैं? 69-61 सिरफ कौन से हैं बच्चों? 69-61 है twin prime के अगर हम बात करें तो सिरफ यह है उन से ठीक से और एक अतर ती अतर जिन में 2 का डिफरेंस हो वाकि कोई नहीं है ठीक है? कई बार बच्चों यह भी पूछ लेते हैं दो अंकों की सबसे बड़ी आभाज्य संख्या दो अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य है तो दो अंकों की सबसे बड़ी आभाज्य है बच्चों सतान में क्योंकी इसके आगे कोई आभाज्य नहीं है अठानों आभाज्य नहीं है, निनानों आभाज्य नहीं है फिर सो शुरू हो जाता है, वो आभाज्य नहीं है कई बार पूछतें, तीनंक की सबसे छोटी एभाज्य, तीनंकों की सबसे छोटी एभाज्य, प्राइम नंबर, 101, क्योंकि 100 से तीनंक शुरू होते हैं, 100 एभाज्य नहीं, 101 जो वो एभाज्य है, तो ये चीजें भी ध्यान रखने हैं बच्चे आपको, ठीक है? तो आगे देखिए, इसके बाद बच्चों, तंपोजिट नंबर, क्या है? तंपोजिट नंबर, जिसको कहते हैं भाज्य संख्याएं, या बच्चों, श्यूक्त संख्याएं, या योगिक संख्याएं, एक ही बात है, ये सारे नाम एक ही है, ठीक है? क्या है, बच्चों, बच्चों, पढ़ते आए हैं, जो एक और खुद के अलावा, किसी और से बीफाइड हो जैए, एक से सारी italvous छुद से इसारी, इनके अलावा किसी और से भी जो डिवाइड हो जाए वो क्या होती है composite लेकिन हम यहाँ यह पढ़ेंगे बच्चो जिस संख्या के दो से अधिक फैक्टर हो दो से अधिक फैक्टर्स हो जिसके दो से ज़्यादा गुणखन हो वो कहलाती है बच्चो composite नमबर जैसे बच्चो चार छे आठ नो को मत भूल जाना क्योंकि कई बार यह आतर पहली पांच भाज्या संख्याओं का जोड ग्याद कीजिए अगर आप इसको भूल जाओगे तो बच्चो फिर गलत हो जाएगा दस 12 इस प्रकार ठीक है क्योंकि जो 9 है ना यह आपका क्या है यह सबसे चोटी विसम भाज्ये है क्योंकि 4 सम है 6 सम है 8 सम है पहली विसम यहाई 9 तो 9 जो वो सबसे चोटी old composite है सबसे चोटी विसम भाज्ये संख्या है ठीक है तो देखो 4 के गर हम factor करें बच्छो चार 1 से divide होता है 2 से divide होता है 4 से divide होता है तो इसके क्या है 2 से अधिक factors है तो इसको हम क्या कहेंगे इसको हम कहेंगे composite 6 जैसे 1 से divide होता है 2 से होता है 3 से होता है 6 से होता है तो 2 से ज़्यादा factor है बच्छो इसके 8 जो है 2 से ज़्यादा factor हो 2 से ज़्यादा गुणनखंड हो वो उता है बच्चों हमारा composite ठीक है अच्छा अब यहाँ एक चीज़ ध्यान रखना कि 1 इस नाइदर प्राइम नौर composite 1 जो उता है वो ना भाज्य है बच्चों ना ए भाज्य है 1 इस नाइदर प्राइम नौर composite यह भी आपको ध्यान रखना है कि एक ना भाज्य है ना ए भाज्य है मतलब एक किसी भी कैटेगरी में सामिल नहीं है बच्चों 1 इस यूनिवर्सल फेक्टर है एक सारा वणखन लेकिन ना यह भाज्य ना ए भाज्य है क्यों नहीं है बच्चों देखो अगर आपने सही डंग से डेफिनेशन पड़ी है तो आपको पता चल गया हुआ है क्यों नहीं है क्योंकि देखो एक के करम फेक्टर करें 1 इंटु 1 बस यही बनते हैं तो प्राइम नंबर की ए बाज्य संख्या की क्या थी जिसके दो फेक्टर ओं दो तो हैं लेकिन डिफरेंट हो तो यह सेम है तो यह उसकी कंडीशन को पूरा नहीं करता इसलिए यह प्राइम नहीं है बहुत से बच्चे रट लेते हैं कि एक नया भाज्य नया भाज्य लेकिन पता होता नहीं कैसे हैं तो दोनों की definition देखो जो भी तो पड़ा है, दो सेधिक फैक्टर हों, इसके तो सिर्फ दो ही फैक्टर हैं, तो ना तो ये composite, यानकी भाज्य की condition को पूरी करता, और ना ये prime, यानकी एभाज्य की condition को पूरी करता, इसलिए one is neither prime nor composite, एक ना भाज्य है, और ना ही एभाज्य बच्चो, ठीक है, ये बताईए, comment करके, एक से सो तक भाज्य संख्याएं कितनी होती है, composite number कितने होती है, ठीक है, ये बताईए, एक से सो तक ए भाज्य है, हम पढ़ते हैं, बच्चो 25 होती है, और मैंने आपसे पूछा है, एक से सो तक भाज्य कितनी होती है, composite number कितने होते हैं, तो बच्चे वो होते हैं, 74, mostly बच्चे जो हैं, जो आप देते हैं, 75, क्योंकि उनको याद होता, आप भाज्य 25 हैं, तो सो में से 25 गटाई, भाज्य कितनी होगी, जो कि आंसर गलत हो गया, क्योंकि भूल जाते हैं, 1 जो है, 1, एक संख्यासी है, 1, नाइदर प्राइम नोर कंपोजिट, तो टोटल कितनी होगी, 100, तो बच्चे छोटे-छोटे बहुत क्यूस्सन बढ़ते हैं, और कोई विशेश बात भी नहीं है, सोल करके भी देखने नहीं पड़ते, सिरफ कंसेट पतावना चीए, हम कंसेट नहीं पड़ते बच्चो, अब बहुत सी नई चीजे सीखोगे नंबर सिस्टम में, बहुत ज्यादा नई चीजे सीखोगे, बहुत सी चीजे आपको पहले आती हो, इसलिए कहता हूँ, शुरू से अंतक क्लास में बने रही है, अब इससे रिलेटेट कुछ क्यूस्टन हम करते हैं, दो अंकों की सबसे बड़ी आई भाज्य सिंख्या, अभी मैंने काता नहीं, यह क्यूस्टन जो है डेली पुलिस में आया हुआ है, दो अंकों की सबसे बड़ी आई बाज्य सिंख्या, वाट इस दा लार्जेस्ट टू डीजिट प्राइम नमबर, तो बिच्चों आपको पता होना चीजिए 97, और मैंने लीष्ट भी बता था, थ्री डीजिट का, तीन अंकों का सबसे छोटा, 101, एक से ग्यारा तक कितनी भाज्य है, देखो कितना आसान है, देली पुलिस का क्यूस्टन है, एक से ग्यारा तक कितनी भाज्य है, यह क्यों पूछा इतना आसान, क्योंकि बच्चे क्या गड़बड करते हैं, चार है, भाज्ये 6 है, आठ है, उसके बाद काउंट करते हैं, दस है, वो अकसर किसको भूल जाते हैं, इसको, क्यों उसके चार, छे, आठ, दस, तो वहां भी गलती करते हैं, तो एक से ग्यारा के बीच कितनी भाज्ये हैं, चार है, छे है, आठ है, नो है, और दस है, तो कितनी बच्चे हो, पाँच, ठीक है, कर लोगे, अब देखिए, एक से तीस तक कितनी है भाज्ये, एक से तीस तक कितनी है, तो बच्चों, आपको पता होगा, दस है, क्योंकि, दो, तीन, पाँच, साथ, ग्यारा, तेरा, सत्रा, उननिस, तेईस, बनात्तिस, यहां तक, क्योंकि आगे तो 31, तो 30 से बढ़ा हो गया, तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नोर, तास, कितनी है, दस है, बच्चों, ठीक है, अब देखो, इस प्रकार पूछ लेता है, कई बार क्योंसन, पचास से पैसट तक, यह भी देली पुलिस में आए वा क्योंसन है, पचास से पैसट तक, सभी आए भाजे संख्याओं का योग, वैसे तो देखो, बिल्कुल आसान है, बच्चों, जोड़ी तो करना है, क्या करना है, योग, लेकिन, दिक्कत कहा है, तब आएगा न, जब आए पचास से पैसट के बीच, आए भाजे संख्याओं का पता होगा, इसलिए कहता हम, बच्चों, सो तक तो सारी आए भाजे संख्याओं आपको याद होनी चाहिए, सो तक सारी आए भाजे संख्याओं आपको क्या होनी चाहिए, याद होनी चाहिए, तो पचास से पैसट, बच्चो कौन कसी कौन सी होती है बच्चो तिरपन है 69 है 61 है क्योंकि उसके बाद आ जाती है 66 65 से उपर चली जाती है तो इन तीन का ही तो जोड़ है देखो कितना आसान कि उसने फरी का नंबर है लेकिन कब आएगा जब मैं यह पता होगा 50 से 65 तक वाज्य कितनी है तो मैं आपको यह रिलाइज करना चाहता हूं बच्चो एक से सो तक जो प्राइम नंबर है वह इंपोर्टेंट है उन्हां पर पता होना चाहिए कौन कौन से प्राइम नंबर है ठीक है तो बच्चू तीन और एक सत्रा कितना आप 173 एक सो तीहत्तर कर लोगी बच्चो हो जाएगा निमलिकत में से कौन सी एक नए भाज्य संख्या और नए ही भाज्य है वीचाद फोलाइंग इस नाइदर प्राइम नौर कमपोजिट तो बच्चो हम जानते हैं 1 वन इस नाइदर प्राइम नौर कमपोजिट एक जो किसी भी कैटेगरी में सामिल नहीं है ना ये भाज्य है ना ये ए भाज्य है ठीक है हो जाएगा अब इसके बाद बच्चो आगे हम थोड़ा सा और डिस्कस करते हैं बच्चो आगे हम चलते हैं एक उत्ता मारा को प्राइम क्या होता है को प्राइम यानकी सहय भाज्य संख्याएं को प्राइम नंबर बड़ा इंपोर्टेंट अब च्चो ध्यान से देखना को प्राइम सहय भाज्य संख्याएं अब पहले एक थोटी सी बात में कलीर करना चाता हूं एक शब्द उतार रिलेटिव प्राइम ठीक है रिलेटिव प्राइम सापेक्सिक अभाज्य है क्या होता है सापेक्सिक अभाज्य है ठीक है बच्चो या आपेक्सिक भी लिख सकते हैं आपेक्सिक अभाज्य है रिलेटिव प्राइम actual में क्या होता है बच्चों ध्यान देना बहुत important बात है यह actual में होता क्या बच्चों जो हम co-prime की definition पढ़ते है actual में वो relative prime की होती है हम यह पढ़ते न जिन दो संख्याओं का hcf1 हो जिन संख्याओं का hcf1 हो जिन संख्याओं का hcf1 हो वो co-prime है actual में यह definition relative prime की होती है बच्चों तो आपके level पे हम दिनों को एक ही पढ़ेंगे वैसे तो देखो co-prime तो होता है वैसे मैं थोड़ा सा पहले बता देता हूं आपको co-prime सहय भाज्य है तो actual में तो सहय भाज्य इसको कहते है set of two prime numbers set of two prime numbers that is co-prime two prime numbers set of two prime numbers दो एभाज्य संख्याओं का set वो co-prime है जैसे दो और तीन यह co-prime है तीन और पांच यह co-prime है पांच और साथ यह co-prime है साथ ग्यारा co-prime है बच्चो कोई भी दो prime number है उनका set co-prime होता है actual definition तो यह है बच्चो और जो यह हम पढ़ते हैं जिन संख्याओं का एच्छी यह 1 है वो actual में किस की definition होती है relative prime की होती है लेकिन हम इतने डीप में नहीं जाना चापते वैसे आपको पता होना चाहिए इसलिए मैंने इसका चिक्र किया कि co-prime होता है set of two prime numbers और जो जिन दो संख्याओं का HCF 1 हो वो actual relative prime होते हैं लेकिन यहाँ हम इन दोनों को एक ही पढ़ेंगे क्योंकि जो co-prime के अगर हम definition कहें तो वो अगर आप कहीं चेक करोगे तो भी यहीं दिये मिलेगी जिन संख्याओं का HCF 1 हो तो हम इस से related ही यह चीज पढ़ेंगे बच्चो देखो बच्चो हम बात कर रहे थे co-prime यान कि सहय भाज्य ठीक है और यही relative प्राइम हम दोनों को क्या पढ़ेंगे एक ही पढ़ेंगे यह आप पे एक सी एब भाज्य है वैसे तो मनें बताव बच्चो co-prime होती है set of two prime नमबर दो एब भाज्य संख्याओं का set क्या कलाता है co-prime और relative प्राइम वो होता है जिन दो संख्याओं का hcf1 हो बड़ा important topic है ध्यान से पढ़ना बच्चो फिर इससे related एक बड़ाच्छा question हम करेंगे बच्चो एक definition इसकी यह भी आप कह सकते हो जिन संख्याओं में जिन संख्याओं में एक के अलावा कोई common factor ना हो एक के अलावा कोई common factor ना हो बच्चो एक बात बताओ hcf1 कब होता है hcf1 तब ही होता है जब उनमें कुछ भी common ना हो जब दो संख्याओं मान लिए आपके पास है उनमें कुछ भी common ना है तब hcf1 आता है तो बच्चो एक ही बात है या तो ये कहो जिनका hcf1 हो या ये कहो 1 के अलावा कोई common factor ना हो वो कहलाती है co-prime जैसे बच्चो 2,3 3,4 4,9 all these are co-prime मतब 2 और 3 में कुछ भी common नहीं है या hcf कहेंगे तो 1 आएगा 3 और 4 में कुछ भी common नहीं है hcf कहोगे 1 आएगा 4 और 9 में कुछ भी common नहीं है hcf निकाड़ोगे तो 1 आएगा या हम सीधी सी भाष्या में यह कह सकते हैं बच्चो विल्कुल सिंपल भाष्या में co-prime ये relative prime वो होती है जो दोनों संख्याइं किसी एक संख्या से cancel ना होती हो दोनों संख्याइं किसी एक संख्या से cancel नहीं होगी कब होगी cancel तब होती है जब उनमें कुछ common हो common है यह नहीं common है नहीं तो इसलिए hcf 1 है तो बच्चो चाहे तो आप ये कहो जिनका hcf 1 है या ये कहो जिनमें 1 के लावा कोई common factor ना हो अब इन दोनों में कुछ भी common नहीं है कुछ भी common नहीं है या कुछ भी common नहीं है यह ये कह सकते हैं बच्चो कि दोनों संख्याइं किसी एक संख्या से cancel ना होती हो वो होती है को प्राइम या एक बात और ध्यान रखना बच्चो कई बच्चे या ये शब देखेंगे आ भाज्य प्राइम तो वो सोचेंगो प्राइम होनी चाहिए नहीं जरूरी नहीं है को प्राइम होने के लिए प्राइम होना जरूरी नहीं होता को प्राइम होने के लिए प्राइम होना जरूरी नहीं होता मतलब सह ए भाज्य होने के लिए ए भाज्य होना जरूरी नहीं है वो दोनों ए भाज्य हो सकती है जैसे देखो दो भी ए भाज्य है तीन भी ए भाज्य है दोनों ए भाज्य है लेकिन बच्चों एक भाज्य दूसरी ए भाज्य भी हो सकती है तीन ए भाज्य है चार भाज्य है और दोनों की दोनों भाज्य भी हो सकती है चार भी भाज्य है नो भी भाज्य है तो मतलों को प्राइम सह आई भाज्ये होने के लिए आई भाज्ये होना जरूरी नहीं है वो दोनों आई भाज्ये हो सकती है एक आई भाज्ये दूसरी भाज्ये हो सकती है और दोनों की दोनों भाज्ये भी हो सकती है कंडिसन क्या है उनमें कुछ भी कॉमने ना हो जैसे 16 और 25 दोनों भाज्यें बच्चो ठीक है तो यह यह भी ध्या रखना सबी ऐ भाज्ये संख्याएं सबी ऐ भाज्ये संख्याएं को प्राइम होती है सबी ऐ भाज्ये संख्याएं को प्राइम होती है लेकिन को प्राइम होने के लिए आई भाज्य होना जरूरी नहीं है ठीक है बिच्चो जैसे देखो ये को प्राइम होने के लिए आई भाज्य होना जरूरी नहीं है एक भाज्य एक आई बाज्य है या दोनों भाज्य है या दोनों की दोनों भाज्य हो सकती है, लेकिन सारी की सारी A भाज्य क्या होती है, को प्राइम होती है, ठीक है, अगली बात, अगली बात बच्चो, अगर A भी को प्राइम है, A भी क्या है, को प्राइम, अगर A भी को प्राइम है, अगर A और B 고-prime है तो उनके square भी- sie 2 ओर 3 क्या है Co-prime तो 2 का square क्या हुआ ? 4 और 3 का square क्या हुआ ? 9 तो ये भी available जैसे बिच्यो गरम ये कह Banks 4 और 5 क्या है Co-prime तो 4 का square 16 और 5 का square 25 ये भी तो Co-prime है तो बिच्यो मैं क्या कह रहा हूं कि अगर A और B co-prime है A और B A भज्य है तो A square B square भी सभज्य होती है इसके लवा हमने ये पढ़ा बच्चो कि उनका जो HCF है वो 1 होता है HCF क्या होता 1 अगर बात करें तो उनका LCM क्या होता है co-prime number का LCM क्या होता है हमने ये तो पढ़ लिया HCF 1 है co-prime number का HCF 1 है या जिनका HCF 1 है वो co-prime है तो उनका LCM क्या होता है LCM उनके गुणफल के बराबर उनके product के बराबर LCM क्या होगा उनके गुणफल के बराबर जैसे बच्चो ये है ये co-prime है तो इनका LCM क्या होगा 6 होगा इनका LCM 12 होगा इन कैल्सियम 36 होगा ठीक है आई बासम्ज में कर लोगे हो जाएगा बच्चो अब इससे related question देखिए बड़ाचा question आया हुआ है ये SSC का पूछावा question है बच्चो SSC का question P तथा क्यों 2 सापेक्सिक आभाज्य है SSC ने लिखा था आपेक्सिक है SSC ने क्या लिखा था आपेक्सिक आभाज्य संख्याए इस प्रकार है कि P जमा क्यों जो है वो 10 है और P क्यों से छोटा है तो P क्यों के कितने जोड़े बनाई जा सकते है क्या कहा उसने कि पहली बात P और क्यों का जोड़ 10 है दूसरी बात P जोटा है क्यों से और तीजरी बात दोनों क्या है रेलेटिव प्राइम्स है तो बच्चों मैंने क्या का रेलेटिव प्राइम वही होती है जो को प्राइम होती है मदला जो को प्राइम के डेवसिअशन पढ़ते है मदला उनमें कुछ भी common ना हो, एक्स यफ वन है, वो ती रिलेटिव प्राइम, तो मैं लोगी में कुछ भी कॉम्बन नहीं है, दूसरी बात, पीच क्यों से छोटा है, तीसरी बात दोनों का जोड दस है, अब दस जोड किस किस का होता है, पहले वो फैक्टर देखो, एक और नो का जोड दस होता है, बिल्कुल होता है, बिल्कुल, दोर आठ का जोड, पीवर क्यों का जोड दस है, एक और नो का जोड दस होता है, बिल्कुल, दोर आठ का जोड दस होता है, बिल्कुल, तीन और साथ का जोड भी क्या होता है, दस, अब आगे हम कहें, कि चार और छे का जोड भी कितना होता ह दस उसके बाद अगर हम कहें 5 और 5 का जोड़ भी 10 है तो बच्छो 5 और 5 का जोड़ 10 लेकिन ये तंडिशन पूरी नहीं होती इसमें कहता पी जो हो ना की है जिनका जोड दस हो तो दस जोड एक और नो का हो सकता है बिल्कुल दो और आठ का हो सकता है बिल्कुल तीन और साथ का चार और छे का पांच पांच को निले सकते क्योंकि पी क्योंसे छोटा होना चाहिए नो एक बगरा आठ तो बगरा निले सकते क्योंकि पी छोटा होन तो ये बच्चो कौन सी होती जिनमें कुछ भी कुम मना हो अब इन दोनों में तो दो कुमन है दो एक कम दो दो जो क्याट तो ये भी नहीं हो सकता इन दोनों में दो कुमन है दो दो निच यार दो तीच है ये भी नहीं हो सकता तो कितने जोडे पॉसिवल है दो ही जोडे एक ज़्यादा लाइक, शेयर और स्पॉर्ट कीजिए तो बच्चो बाकी जो आगे का काम है वो अगली क्लास में करेंगे और बच्चो इसको बार-बार आप देखिए बहुत छोटी-छोटे बड़े अच्छे क्यूसन बनते हैं पर सिस्टम में मैं आप को यह बता था अमें कोई जल्दी नहीं है हम बिल्कुल बेसिक से बात पर इसकुस बात चलेंगे और उससे रिलेटिड 5 tuh production से रिलेटिड जो क्यूसन है वह भी साथ साथ में डिसकुस करेंगे कैसे कैसे क्यूसन आए का आपको यह तो पता सिर्फ concept छीख लिया, तो उस से जो है math नहीं आता कभी भी, math लगातार practice से आता है बच्चो, तो साथ में maximum questions जो है, वो आपको करवाएंगे और इन questions की आपको PDF भी मिल जाएगी, ठीक है, तो बच्चो मिलते हैं next class में, धन्यवाद,